और उसके सामने यही कहा जाता है कांग्रेस में कोई नेता नहीं है, लेकिन अकेले सोनिया गांधी जी पूरे देश में निकली और अटल बिहारी वाजपेयी जैसे कद्दावर नेता को परास्त करके यू पी की सरकार बनाए। तो ये तो जनता की जो अपील, कब किस बात पे जनता अपील स्वीकार कर ले और किसको धाराशाही कर दे, किसको स्वीकार कर ले, इसको कहा नहीं जा सकता। लेकिन सबका वक्त आता है, अभी मोदी जी का वक्त है तो
राहुल गांधी और प्रियंका गांधी में अभी किसका वक्त है?
जी
राहुल गांधी और प्रियंका गांधी में अभी किसका वक्त चल रहा है?
अभी पार्टी तय करेगी उसको।
आपको अपनी पसंद का बड़ा नेता कौन लगता है?
देखिए, जहां तक जहां तक आप दोनों की तुलना आप करना चाहते हैं, दोनों भाई बहनों के बीच में कोई झगड़ा नहीं है। प्रियंका जी को शुरू से यू पी की जिम्मेदारी दी गई है, वो पूरा पूरी शिद्दत के साथ यू पी में जुटी हुई है। तो जो जिम्मेदारी पार्टी ने तय किया वो काम वो कर रही है। जहाँ तक राहुल जी की बात है, राहुल जी राष्ट्रीय अध्यक्ष चूँकि रह चुके हैं और राष्ट्रीय राजनीति में हमेशा वो सक्रिय रहे हैं, तो निश्चित रूप से राहुल जी दूसरा हमारा अध्यक्ष बनना चाहिए।
राहुल गांधी जी को अध्यक्ष बनना चाहिए, ये आप लोगों की आवाज है।
बिल्कुल जी।
चलिए, वक्त मुझे इतने की ही इजाजत देता है, लेकिन चलते चलते चूंकि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट्र के नाम संबोधन करते हैं और तीनों कृषि कानूनों की वापसी की घोषणा करते हैं, दोनों सदनों से वो पास भी हो गया है। किसान लेकिन अभी वापस नहीं जा रहे हैं, तो प्रधानमंत्री का कम से कम ये कदम, किसानों से माफी मांगना, ये बताना कि हम कानून तो अच्छा था लेकिन समझा नहीं पाए, आपको लग रहा है कि उन्होंने अच्छा किया?
देखिए, वो तो हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और कर्नाटक के मतदाताओं को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने आईना दिखाने का काम किया और उसके कारण से पाँच रुपये पेट्रोल में, दस रुपये डीजल में कमी आई। और ये जो आ, जो किसान कानून है ये वापस लेने वाले नहीं थे, उनको डर लग गया था कि पंजाब और उत्तर प्रदेश हमारे हाथ से निकल चुका है, यदि कुछ रिकवरी करना है तो इसे वापस करके ही किया जा सकता है। तो तीन तीन काले कानून को उनको वापस लेना पड़ा है। वो उनके अभी भी मलाल है, हम समझा नहीं पाए। इसका मतलब वो चाहते हैं वो कानून बना रहे, लेकिन देश की जनता ने ये क, क, किसानों ने भी कह दिया कि हम इससे मानेंगे, मानने वाले नहीं हैं, पीछे हटने वाले नहीं हैं, बल्कि अब एम एस पी लेने की बात है। बिल्कुल सही, हम तो छत्तीसगढ़ में उससे ज़्यादा दे रहे हैं। तो देश के जन किसानों को एम एस पी लेने का अधिकार है, उसकी घोषणा करना चाहिए प्रधानमंत्री जी को।
आपको लग रहा है कि जो किसानों की मांग है उसको प्रधानमंत्री को मान जाना चाहिए?
हाँ, हम छत्तीसगढ़ में कर रहे हैं, पच्चीस सौ रुपये दिए ना हम, अब तो पच्चीस सौ रुपये से ज़्यादा पड़ रहा है।
आप लोग भी किसान आंदोलन खत्म होने नहीं देना चाहते जब तक इलेक्शन ना हो जाए।
हाँ,
लगता है कि मतलब किसानों के कंधे पर बंदूक रखकर विपक्षी दल चलाते हैं और फायदा लेने की कोशिश करते हैं, क्या ये बात भी है?
ये बिल्कुल गलत बात है। किसान अपना आंदोलन कर रहे हैं, हम हम किसानों के मुद्दे पे समर्थन कर रहे हैं। और किसानों की सबसे पहली बात तो यह है कि विरोध राहुल जी ने किया और ट्रैक्टर रैली यदि पंजाब में किया तो राहुल गांधी जी ने किया।
चूंकि वो गैर राजनीतिक है, वो अपना आंदोलन करें, लेकिन किसानों की जो मांग है उसके समर्थन कांग्रेस पार्टी शुरू से कर रही और अभी भी है।
चलते चलते यूपी में कांग्रेस पार्टी को कितनी सीटें आ रही हैं?
अब मैं कोई भविष्यवक्ता नहीं हूं, लेकिन ये है हमारे पास खोने कुछ नहीं है, जो कुछ है वो पाना ही पाना है और बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे और चौंकाने वाले रिजल्ट आएंगे।
छत्तीसगढ़ में तो आप दम ठोक कर आंकड़े देते थे, यूपी का भी देकर जाइए कुछ, आपके कार्यकर्ताओं में उत्साह बढ़ेगा।
छत छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ में जब हम कहते थे तो हंसते थे लोग, सरकार भी बनेगी, पंद्रह साल की सरकार उसे ऐसे कैसे उखाड़ देंगे, लेकिन छत्तीसगढ़ की जनता ने कांग्रेस को आशीर्वाद दिया और तीन चौथाई बहुमत से जिताया। पंद्रह सरकार के पंद्रह साल की सरकार को पंद्रह सीट में समेट दिया। तो यूपी में भी देखिए कि उसी प्रकार से कुछ रिजल्ट आएंगे।
चलिए, बहुत शुक्रिया।